दोस्तों कहते हैं कि घी अगर सीधी उंगली से ना निकले तो उंगलियों को टेड़ा करना पड़ता है सौधी अरब के शेखों को भारत ने दिखा दिया है कि अगर आप भारत को तवज्जो नहीं देंगे और ओपेक ग्रूप के देशों के साथ मिलकर भारत विरोधी नीतियों को बनाएंगे तो भारत के पास भी आज पैसा है और पैसे की ताकत है जिसके चलते भारत आपका बॉयकॉट कर सकता है ये बाते आज बहुत कलियर हो गई है कि भारत ने सौधी अरब को फैटे पर फैटा मारा है और इसी फैटे के कारण सौधी अरब लाइन पर आ गया है इसमें किसी को भी शक नहीं है कि सौधी अरब के पास तेल है लेकिन सौधी अरब के शेखों को भी ये बात अपने दिमाग में रखनी चाहिए कि भारत के पास भी पैसा है अगर तुम्हारे पास तेल है तो भारत के पास भी पैसा है और हम भी अपने पैसे से आपको चकमा द अब भारत की सरकार ने अपने ओयल रिफाइनरों को कहा है कि आप अपनी जो डील है मीडल इस्ट के देशों के साथ उनको रिव्यू कीजिए और उसके बाद फैसला कीजिए कि आपको देश किस देश से तेल खरीदना है आज पूरी दुनिया में सौधी अरब जैसे देश त तेल बेजते हैं अमेरिका जिसे देश तेल बेजते हैं नोर्थ अमेरिका जिसे देश तेल बेजते हैं कजाकिस्तान जो सेंटरल एशिया है वहाँ पर तेल बिखता है आदर बेजान तेल देता है तो दुनिया में तेल देने वाले देशों की कमी नहीं है और जो सौधी अ नमबर वन बनने की लिस्ट में आगे होगा ये बात भारत ने क्लियर कर दी है कि OPEC प्लस कंट्रीज भारत का बोईकोट करेंगी तो भारत के पास भी आज इतनी ताकत है 130 करोड की जनता है जो आज एक हत्यार के रूप में सौधी के तेल के वैपन के रूप में एक इस्तेमा कि जा सकती है आज अगर आपको बताएं तो भारत के अंदर सौधी अरब का निवेश बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था लेकिन अगर सौधी अरब ने भारत के अपने ध्यान में रखते हुए नीतियाम नहीं बनाई है तो भारत भी अब सौधी अरब को अपने देश में नहीं देने वाला है और यहां पर सॉधी अरब का तेल आज है कल नहीं हो जाएगा कौन दुनिया में तेल खरीदेगा जब पूरी दुनिया इलेक्टरिफिकेशन की और चली जाएगी और जूस्व समय सॉधी अरब का तेल कोई नहीं खरीदेगा तो आखिरकार साओधी अरब की कमाई कैसे चलेगी इसी के चलते साओधी अरब भारत को एक सिक्योर मार्किट देख रहा है क्योंकि चाइना जैसा खत्रा साओधी अरब की कमपनियों में एक देखा नहीं जाता है भरत के अंदर जो कंपनिया है चीन के अंदर तो बॉयकोट की देश बने जा रहा है और इतनी बड़ी आबादी के लिए अगर सौधी अरभ यहाँ पर अपना पैसा निवेश करता है तो उसके पैसे के बहुत सी एक कीमतें बढ़ने वाली है और बहुत ज़ादा उसे एक जो revenue है revenue generate होने वाला है लेकिन अगर आप भारत को ignore करते हैं तो आपका जो निवेश करने का जो एक लक्षे है वो निवेश करने का लक्षे है भारत कभी भी पूरा नहीं होने देगा यानि कि भारत अब दो धारी तलवार से सौधी अरब को काटेगा एक तो हम उनसे तेल नहीं लेंगे और दूसरा सौधी अरब जो भारत के अंदर निवेश करना चाहता है उस निवेश को हम मंजूरी नहीं देंगे रिलाइंस के अंदर 20 फिज़दी स्टेक खरीदने की बातें सौधी अरामको की कंपनी करके बैठी है लेकिन भारत सरकार अगर चाहे तो सौधी अरब को दो मिन्टों में अपनी जेम में डाल कर उसकी जो हेकड़ी है सारी निकाल सकती है सौधी अरब को भी पता है आज उनके पास तेल है 30 या 20 सालों के अंदर सौधी अरब के पास तेल नहीं होगा और नहीं दुनिया को तेल की जुरूरत होगी उस कड़ी में सौधी अरब के पास पैसा कहां से आएगा ये सबसे बड़ी चिंता का विश्य सौधी अरब के लि